तो एक टॉपिक हम बात कर रहे हैं क्लिपबोर्ड के बारे में। हमने पिछले टॉपिक में पेस्ट स्पेशल्स के बारे में बात की, अब बात करते हैं क्लिपबोर्ड के बारे में। देखिए क्लिपबोर्ड जब भी हम कोई data कॉपी करते हैं वो क्लिपबोर्ड में स्टोर होता है, लेकिन office में इसका हम यूज कैसे करते हैं? तो मेरे पास कुछ data आया है डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से मेरे पास सेम तरह का data आया, बिल्कुल बाकी चीज सेम है, पैटर्न सेम है, बट data अलग अलग है। अब मुझे data शीट के एक के नीचे एक के नीचे ऐड करना, तो हालांकि इसके तरीके और भी है जो कि आगे क्लासेस में हम समझेंगे, लेकिन फिलहाल समझिए कि मुझे एक के नीचे एक के नीचे मैनुअल कॉपी पेस्ट करना। जब आप मैनुअल इस तरह से कॉपी पेस्ट करेंगे तो क्या होगा कि हर बार जाना होगा copy paste copy paste copy करना, फिर यहाँ सबसे लास्ट में जाना, फिर पेस्ट करना, फिर कॉपी करना, फिर लास्ट में जाना, फिर पेस्ट करना। तो मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ कि मैं ऑटोमेट कर दूंगा, लेकिन हाँ आपका काम मैं फिफ्टी परसेंट कम कर दूंगा। आपको क्या करना है, क्लिपबोर्ड को ऑन करना है। ऑन करने के बाद अब आपको सिर्फ data के अंदर कॉपी करना है। तो पहले मैंने data कॉपी कर लिया, फिर कॉपी करते देखेंगे यहाँ पे आ जाएगा। दूसरा फिर मैं यहाँ पूजा कॉपी कर लेता हूँ, फिर तीसरा पे भी मैं यहाँ पूजा से लेता हूँ, यहाँ इसको कॉपी कर लेता हूँ, फिर यहाँ पे चौथे सीट को भी कॉपी कर लेता हूँ, फिर पांचवें सीट को भी कॉपी कर लेता हूँ। सिर्फ कॉपी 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 करना है। तो जो जो कॉपी करेंगे सारा यहाँ कॉपी पेस्ट हो जाए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि 24 से ज़्यादा कॉपी नहीं कर सकते, क्योंकि इसकी एक लिमिटेशंस है, उस लिमिटेशन से ज़्यादा नहीं जा सकते, वरना क्या होगा कि आपका पहला रिमूव कर देगा। दूसरा बेनिफिट होता है कि एक ही चीज़ को अगर दो बार कॉपी करते हैं तो इसमें वो एक बार ही कंसीडर करेगा, दो बार कंसीडर नहीं करेगा। इससे डुप्लीकेट होने के चांसेस भी कम जाते हैं। फिर data में आइए, अब मुझे कोई पर्टिकुलर शीट का data पेस्ट करना है तो पर्टिकुलर data पेस्ट करना चाह कर लीजिए, अदरवाइज यहाँ पे कर दीजिए पेस्ट ऑल। उसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में आपने कॉपी किया है ये आपका पेस्ट हो जाएगा। देख लीजिए पूरा data एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे इसने पेस्ट कर दिया। उसके बाद इसको आप क्लियर कर दीजिए, क्लियर हो जाएगा। अब जरूरी नहीं कि Excel सीट पे ही वर्क करता है, इसको आप इंटरनेट पे कहीं भी कॉपी करेंगे, कुछ भी कॉपी करेंगे, ये अपने अंदर स्टोर कर लेगा। एक बार कब तक स्टोर करता, मैं यहाँ इसको बंद कर दिया फिर भी देखिए वो स्टोर करेगा। यहाँ देखिए आ गया, स्टोर कर लिया। एक बार एक्टिवेट करने के बाद आप डीएक्टिवेट कर देते हैं तो फिर भी वो स्टोर करेगा। कब तक? जब तक कि मैं फाइल को दोबारा रीओपन नहीं कर लेता हूँ तब तक ये इसको स्टोर करेगा। तो इसको यूज करके देखिए, किस तरह का डाउट हो तो मुझे कॉल कीजिए और बने रहिए मेरे साथ। Thank you.